इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 12th व्यावसायिक अध्ययन के चैप्टर नंबर 7 की, जो कि है निर्देशन। निर्देशन Directing. तो जानते हैं इस वीडियो में निर्देशन का अर्थ, उसकी कुछ परिभाषाएं और उसकी कुछ लक्षण और प्रकृति। इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे निर्देशन का अर्थ। निर्देशन प्रबंधकीय कार्य है जो अधीनस्थों का पथ प्रदर्शन करता है। जो निर्देशन है वो प्रबंध का ही एक कार्य है। प्रबंध के कौन-कौन से कार्य होते हैं? नियोजन, संगठन, नियुक्तियाँ, निर्देशन और नियंत्रण। तो नि-, जो निर्देशन है वो भी प्रबंध का ही एक कार्य है, जिसका अर्थ होता है अधीनस्थों का पथ प्रदर्शन करना। अधीनस्थ होते हैं सबॉर्डिनेट्स, उनको डायरेक्शन देना कि आपको इस डायरेक्शन में काम करना है, जो उनका काम करने का एक रास्ता है। किसी भी चीज़ को जब आप करते हो तो उसकी कोई ना कोई एक प्रोसेस होती है कि आपको पहले ये करना है, इसके बाद आप ये करोगे, तो यानी एक डायरेक्शन मिलती है आपको। सेम वही डायरेक्शन यहाँ पर भी है कि जो सुपीरियर ऑफिसर्स होते हैं वो अपने सबॉर्डिनेट्स को क्या करते हैं, रास्ता दिखाते हैं, उनका पथ प्रदर्शन करते हैं। जब कोई प्रबंधकीय निर्णय लिया जाता है तो उसे उचित क्रियान्वयन द्वारा कार्य रूप में परिणत करना आवश्यक होता है। जब भी कोई प्रबंधकीय निर्णय लिया जाएगा, प्रबंध से रिलेटेड कोई निर्णय लिया जाएगा, तो उसे उचित या जो भी उसके लिए सही है वो सारी क्रिया करके, क्रियान्वयन करके उस कार्य को अच्छे तरीके से पेश करना आवश्यक हो जाता है। क्रियान्वयन अथवा निर्णय को लागू करने का कार्य निर्देशन द्वारा ही संपन्न किया जाता है। प्रबंध के कार्यों में निर्देशन से आशय अधीनस्थों का पथ प्रदर्शन करना है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जो अधीनस्थ होते हैं उनका पथ प्रदर्शन करना ही निर्देशन कहलाता है। जो भी कोई एक सुपीरियर ऑफिसर है, उसको जो भी काम अपने सबॉर्डिनेट से कराना है तो वो उस, उस काम को करने के लिए जो भी उनको पथ प्रदर्शन देगा, यानी जो भी वो डायरेक्शन में भेजेगा उसी डायरेक्शन में वो काम करेंगे। तो जो रास्ता दिखाने का काम कर रहा है वो यहाँ पर कौन कर रहा है? सुपीरियर ऑफिसर। किसको रास्ता दिखा रही है? सबॉर्डिनेट्स को। तो सेम वही चीज़ है कि अपने अधीनस्थों का पथ प्रदर्शन करना ही निर्देशन कहलाता है। निर्देशन का स्थान नियोजन, संगठन और नियुक्तियों के उपरांत किंतु नियंत्रण एवं निरीक्षण से पूर्व होता है। जो प्रबंध के कार्य हैं वो किस प्रकार से हैं? नियोजन, सबसे पहले नियोजन होगा, उसके बाद संगठन होगा, उसके बाद नियुक्तियां होंगी और उनके उपरांत क्या होगा? निर्देशन होगा। निर्देशन के ठीक बाद आता है नियंत्रण।
उचित निर्देशन के अभाव में नियोजन, संगठन एवं नियुक्तियां व्यर्थ सिद्ध होती हैं। अगर निर्देशन सही नहीं है, आपने बहुत अच्छे से प्लान किया, बहुत अच्छे से आपने एक समूह तैयार किया, बहुत अच्छे से आपने नियुक्तियां की, लेकिन अगर आपको डायरेक्शन ही सही ना मिले तो फिर वो जितना भी आपने किया वो सब क्या हो जाता है, व्यर्थ हो जाता है, बेकार हो जाता है। इसीलिए निर्देशन के अभाव में नियोजन, संगठन और नियुक्तियां जो होती हैं वो व्यर्थ साबित होती हैं। ऐसी स्थिति में नियंत्रण एवं निरीक्षण का तो प्रश्न ही नहीं उठता, क्योंकि जो नियंत्रण होता है और आपका निरीक्षण होता है वो कब आता है, निर्देशन के बाद। अगर आपका निर्देशन तक ही जो नियोजन, संगठन, नियुक्तियां हैं अगर वही सही से नहीं होंगी, उनका निर्देशन ही सही से नहीं होगा, तो फिर आप नियंत्रण तक कैसे पहुंचोगे? तो नियंत्रण तक तो पहुंचने का आपका सवाल ही नहीं उठता। ये तो था निर्देशन का अर्थ। अब आगे हम बात करते हैं निर्देशन की कुछ परिभाषाओं की। बात करते हैं डिमोक के अनुसार प्रशासन का हृदय निर्देशन का कार्य है, जिसके अंतर्गत क्षेत्र का निर्धारण, आदेशों तथा निर्देशों को देना एवं गतिशील नेतृत्व करना आता है। जो प्रशासन है उसका जो निर्देशन का कार्य है, डिमोक के अनुसार वो कहते हैं कि क्षेत्र का निर्धारण करना, आदेशों तथा निर्देशों को देना तथा गतिशील नेतृत्व प्रदान करना निर्देशन के अंतर्गत आता है। गतिशील नेतृत्व प्रदान करना मतलब एक डायनामिक जो लीडरशिप है वो आपको वहाँ पर देनी है, ये डिमोक की परिभाषा में कहा गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुंट्स एवं ओडोनिल की डेफिनेशन की। अधीनस्थों के पथ प्रदर्शन तथा पर्यवेक्षण का प्रबंधकीय कार्य ही निर्देशन कहलाता है। अपने सबॉर्डिनेट्स का पथ प्रदर्शन करना ही निर्देशन कहलाता है, ये कुंट्स के शब्दों में कहा गया है। तो थी निर्देशन की डेफिनेशंस। नेक्स्ट हम बात करेंगे निर्देशन के लक्षण और उसकी प्रकृति के बारे में। बात करते हैं पॉइंट नंबर वन की, प्रबंध का महत्वपूर्ण कार्य। नंबर टू, प्रबंध के प्रत्येक स्तर पर आवश्यक। नंबर थ्री, सतत प्रक्रिया। नंबर फोर, मानवीय निष्पादन से संबंधित। एंड नंबर फाइव, विभिन्न तत्वों का समूह। नंबर सिक्स, तिहरे उद्देश्य और लास्ट निर्देशन का प्रवाह। अब हम इन सब के बारे में डिटेल में जाने हैं पॉइंट नंबर वन की, प्रबंध का महत्वपूर्ण कार्य, an important function of management. निर्देशन प्रबंध का महत्वपूर्ण कार्य है। नियोजन, संगठन, नियुक्तियां और निर्णय तो कार्य की पृष्ठभूमि तैयार करते हैं, किंतु निर्देशन कर्मचारियों से कार्य कराता है और संगठन में प्रयत्नों का शुभारंभ करता है। जो नियोजन है, संगठन है, नियुक्तियां हैं और निर्णय है, इनका क्या कार्य होता है सर? पृष्ठभूमि तैयार करना। बाकी जो निर्देशन है उसका क्या कार्य होता है? कर्मचारियों से काम लेना। कर्मचारियों का पथ प्रदर्शन करता है, पथ प्रदर्शन के बाद वो अपने कार्य को पूरा कर लेता है, अपने उद्देश्यों की प्राप्ति कर लेता है। नेक्स्ट बात करते हैं पॉइंट नंबर टू की, प्रबंध के प्रत्येक स्तर पर आवश्यक, needed at all levels of management.
उपक्रम का आकार चाहे छोटा हो अथवा बड़ा, प्रबंध वरिष्ठ हो अथवा कनिष्ठ, निर्देशन की आवश्यकता प्रबंध के प्रत्येक स्तर पर पड़ती है। का जो प्रबंध है वो चाहे बड़ा हो चाहे छोटा, आपके उपक्रम का आकार चाहे बड़ा हो चाहे छोटा, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको निर्देशन की आवश्यकता प्रबंध के हर स्तर पर पड़ेगी ही पड़ेगी। नेक्स्ट बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की, सतत प्रक्रिया, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस। निर्देशन एक सतत प्रक्रिया है जो संगठन के संपूर्ण जीवन तक चलती रहती है। बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की, सतत प्रक्रिया, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस। निर्देशन एक सतत प्रक्रिया है जो संगठन के संपूर्ण जीवन तक चलती रहती है। जो निर्देशन है वो एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, सतत मतलब जो सदैव चलने वाली प्रक्रिया है। तो जब तक संगठन होगा तब तक वो संपूर्ण जीवन तक उसके साथ चलती रहेगी। प्रबंधक को अपने अधीनस्थों को निरंतर आदेश, निर्देश, मार्गदर्शन, परामर्श, प्रशिक्षण, पर्यवेक्षण तथा अभिप्रेषण प्रदान करना पड़ता है। इसीलिए इसको सतत प्रक्रिया कहते हैं, क्योंकि जो प्रबंधक है वो अपने सबऑर्डिनेट्स को आदेश, निर्देश देगा, साथ ही साथ मार्गदर्शन करेगा, उनका परामर्श देगा और प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग भी देगा, पर्यवेक्षण सुपरविजन भी होएगा। इसीलिए जो ये है वो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस इसको कहा गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर की, मानवीय निष्पादन से संबंधित, रिलेटेड टू ह्यूमन परफॉर्मेंस। निर्देशन एक मानवीय कार्य है जो मानवीय घटक से संबंधित है। कभी आपने देखा है कि एक मशीन आपको डायरेक्शन दे रही है कि इस काम को ऐसे करो, इस काम को ऐसे करो, ऐसा होता है? नहीं होता। जो डायरेक्शन देने का काम है वो एक मानव का है, तो इसीलिए ये एक मानवीय घटक से संबंधित है। नेक्स्ट बात करते हैं पॉइंट नंबर फाइव की, विभिन्न तत्वों का समूह, ग्रुप ऑफ वेरियस एलिमेंट्स। निर्देशन कोई एक कार्य नहीं है, अपितु विभिन्न तत्वों का समूह है। जो निर्देशन है वो कोई एक कार्य ही नहीं है, बल्कि एक तत्वों का समूह है। इसके अंतर्गत पर्यवेक्षण, अभिप्रेरण, नेतृत्व और संदेश वाहन आते हैं। इन सभी के बारे में आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं तिहरे उद्देश्य की, पॉइंट नंबर सिक्स की, ट्रिपल ऑब्जेक्टिव्स। निर्देशन के निम्नलिखित तीन मुख्य उद्देश्य होते हैं। नंबर वन, अधीनस्थों से कार्य कराना। नंबर टू, प्रबंध को अधिक उत्तरदायित्व से कार्य करने के लिए अवसर प्रदान करना। एंड नंबर थ्री, संस्था के लक्ष्यों एवं उद्देश्यों को प्राप्त करना। एक अधीनस्थों से कार्य कराना भी इसका एक कार्य है, उद्देश्य है। फिर प्रबंध को अधिक उत्तरदायित्व से कार्य करने के लिए अवसर प्रदान करना, यह भी इसका एक उद्देश्य है। और नंबर थ्री, संस्था के लक्ष्यों और उद्देश्यों को प्राप्त करना। संस्था के लक्ष्यों को प्राप्त करना, उद्देश्यों को प्राप्त करना, ये तो हर किसी में आपने पढ़ा होगा। ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि आपको हर किसी के कैरेक्टरिस्टिक्स में मिला होगा, हर किसी के एक एडवांटेजेस में मिला होगा। तो ये एक कॉमन सा पॉइंट आपको निर्देशन के जितनी भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसमें मिलेगा। नियोजन हो, संगठन हो, कुछ भी हो, आपको ये चीज़ वहाँ पर मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉइंट नंबर सेवन की, निर्देशन का प्रवाह, फ्लो ऑफ डायरेक्टिंग।
निर्देशन का प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर चलता है। यह उच्च स्तरीय प्रबंध से प्रारंभ होकर निम्न स्तरीय प्रबंध पर समाप्त हो जाता है। अब आप छोटा सा एग्जाम्पल लो एक स्कूल का। प्रिंसिपल सर को कोई इन्फॉर्मेशन बच्चों तक पहुंचानी है तो वो कैसे पहुंचाएंगे? पहले आपके जितने भी स्कूल में टीचर्स होंगे, अब हर किसी को पर्सनली जाकर बोलने से अच्छा होगा कि वो एक मीटिंग बिठाएंगे। मीटिंग बिठाने में वो सारे क्लास टीचर्स को बोल देंगे कि भाई ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आपको स्टूडेंट्स तक पहुंचानी है। तो वो एक ऊपर से लेके नीचे तक जो भी उनका एक प्रोसेस है वो होता है। ठीक वैसे ही निर्देशन का प्रवाह ऊपर से नीचे तक होता है। प्रिंसिपल सर डायरेक्ट पर्सनली एक एक स्टूडेंट्स को जाके वो इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे, तो वो क्या करेंगे, आप ही के स्कूल के जो भी आपके क्लास टीचर्स होंगे उनके माध्यम से आपको वो इन्फॉर्मेशन पहुंचा देंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है कि जो निर्देशन है उसका प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर होता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे निर्देशन के महत्व की, Importance of Directing की। अगर आपको ये आज की वीडियो पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल पर अगर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.